गर्मी के मौसम में खुद को हेल्दी और हाइड्रेटेड रखने के लिए हम मौसमी फल खाते हैं। इनमें पानी की भरपूर मात्रा, मैग्नीशियम, पोटेशियम, आयरन और कैल्शियम जैसे कई मिनरल्स होते हैं। कुछ लोग तो गर्मी आते ही अनाज खाना कम और फल और जूस पीना ज़्यादा शुरू कर देते हैं। तरबूज, खरबूज, खीरा, इनमें पानी ज़्यादा होता है। ये शरीर को ठंडा, हाइड्रेटेड, एनर्जेटिक और हेल्दी भी रखते हैं। इसके बावजूद अगर इन्हें गलत तरीके से या गलत समय पर खाएं तो इसके फ़ायदे की जगह नुकसान भी हो जाता है। फूड पॉइजनिंग की वजह से सिचुएशन डेंजरस भी हो सकती है। ऐसे में आपको हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ सकता है। दोस्तों, गर्मियों में ज़्यादातर लोग तरबूज का सेवन करना पसंद करते हैं। ये रसीला आपके शरीर को हाइड्रेटेड रखने में मददगार होता है। वहीं इससे गर्मियों में होने वाली समस्याएं जैसे कि पेट दर्द, पानी की कमी आदि को भी ये दूर करता है। इसके अलावा दोस्तों, गर्मियों में तरबूज का सेवन करने से आपको भूख नहीं लगती है, जिससे आपके शरीर का वजन भी कम रहता है। इसके साथ ही साथ इसके और भी कई सारे फ़ायदे हैं जिनके बारे में आज इस वीडियो में हम विस्तार से बात करने वाले हैं। ऐसे में अगर आप भी तरबूज खाने के शौकीन हैं और इसके फ़ायदों के बारे में नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे तरबूज के कुछ ऐसे फ़ायदे जिसके बारे में शायद आपने कम ही सुना हो। तो अगर आप भी दोस्तों इस फल को खाने का शौक़ रखते हैं या इसको अक्सर बाज़ार से लाकर खाते हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, यूँ तो तरबूज खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन दोस्तों आज हम कुछ ऐसे फ़ायदों के बारे में बात करने वाले हैं जो कि तरबूज खाने से आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। इसमें सबसे पहला फ़ायदा होता है दोस्तों हमारे डाइजेशन को ठीक करने का। गर्मियों में तरबूज का सेवन करने से पाचन से जुड़ी परेशानियां कम होने लगती हैं। ये भोजन को पचाने में आपकी मदद करता है। इसके अलावा ये हमारे पाचन तंत्र को मजबूत भी करता है। इसका बड़ा इसका बड़ा कारण है इसमें मौजूद फाइबर, जो खाने को पचाने में मदद करता है। इसके सेवन से दोस्तों डायरिया और गैस जैसी परेशानियां होने की संभावना भी कम रहती है। ऐसे में आप इसे अपनी डाइट में गर्मियों में ज़रूर ऐड करें। इसका दूसरा दोस्तों जो बेनिफिट होता है वो होता है वज़न को कम करने में। दरअसल दोस्तों इसमें फाइबर और पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। ऐसे में अगर आप इसका सेवन नाश्ते के तौर पर या स्नैक्स के रूप में करते हैं तो यह आपके पेट को लंबे समय तक भरा हुआ रखता है। इसके अलावा इसमें कैलोरी की मात्रा भी बहुत कम होती है, जिसके चलते दोस्तों आपका वेट गेन नहीं होता है। इसका अगला फ़ायदा है दोस्तों शरीर को हाइड्रेटेड रखने का, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में पानी होता है। ऐसे में इसका सेवन करने से आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होती है। साथ ही साथ दोस्तों शरीर में पानी की कमी से होने वाली परेशानियां जैसे कि कमर दर्द, चक्कर आना, मुंह का सूखना, ब्लड प्रेशर की परेशानियों को भी दोस्तों ये दूर करता है। गर्मियों में दोस्तों डिहाइड्रेशन की समस्या को दूर करने के लिए आप इसका नियमित रूप से सेवन कर सकते हैं या आप चाहें तो इसका जूस भी पी सकते हैं। इसका अगला बेनिफिट है दोस्तों इम्यूनिटी को बूस्ट करने का। तरबूज में दोस्तों विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, जो इम्यूनिटी बूस्ट करने में मदद करता है। साथ ही ये फाइबर से भरपूर होता है, जो पाचन की क्रिया और आंतों में अपने पनपने वाले बैक्टीरिया को नष्ट करने में मदद करता है। इसके चलते दोस्तों आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में सुधार आता है, साथ ही ये विटामिन ए से भी भरपूर होता है। ऐसे में दोस्तों विटामिन ए और विटामिन सी ऑक्सीडेंट से भरपूर होने के कारण ये आपके वजन को घटाने में भी मददगार देखा जाता है। इसके अलावा दोस्तों ये ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करने का काम करता है। जैसे कि हमने जाना दोस्तों तरबूज में साइटलाइन नामक एमिनो एसिड पाया जाता है जो ब्लड प्रेशर के जो ब्लड प्रेशर के रोगियों के लिए फ़ायदेमंद होता है। ऐसे में अगर आपको ब्लड प्रेशर से जुड़ी समस्या है तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। इसका दोस्तों एक अन्य जो महत्वपूर्ण लाभ है वो है अस्थमा को ठीक करने का। तरबूज में दोस्तों लाइकोपीन होता है जो कि एक प्रभावी एंटीऑक्सीडेंट होता है। ऐसे में जो भी लोग अस्थमा से पीड़ित हैं तो वो भी दोस्तों इसका सेवन कर सकते हैं, क्योंकि ये अस्थमा के रोगियों के लिए भी फ़ायदेमंद देखा गया है, क्योंकि इसकी बड़ी वजह होती है इसमें विटामिन ए की पर्याप्त मात्रा। कुछ इसके दोस्तों अन्य फ़ायदों के ऊपर नज़र डालें तो इसके कुछ और भी फ़ायदे हैं, जैसे कि ये डायबिटीज़ में बहुत अच्छा है। इसके अलावा ये आपके हृदय को स्वस्थ रखता है, कैंसर से बचाव का भी दोस्तों ये कारण बनता है। इसके अलावा इसके सेवन से आप अपनी आंखों को अच्छा कर सकते हैं, हीट स्ट्रोक से बच सकते हैं, हड्डियों को मजबूत कर सकते हैं। ये शरीर को ऊर्जा देता है क्योंकि इसमें विटामिन सी ज़्यादा होता है। ऐसे में ये आपकी स्किन के लिए और बालों के लिए भी अच्छा होता है। और अंत में दोस्तों तरबूज का सेवन करने से सेक्सुअल समस्याएं भी काफ़ी हद तक दूर होती हैं। लेकिन दोस्तों इसके सिर्फ फ़ायदे ही नहीं हैं, इसके कुछ नुकसान भी है। ऐसे में दोस्तों कुछ विशेष व्यक्तियों को या विशेष लोगों को इसका सेवन करने से पहले इस बारे में ज़रूर जानना चाहिए। ऐसे में दोस्तों जिन भी महिलाओं को पीसीओडी की समस्या है उन्हें उन्हें सुबह खाली पेट तरबूज खाने से बचना चाहिए। अगर लिवर संबंधी कोई बीमारी है तब भी खाली पेट तरबूज नहीं खाना चाहिए। इसके अलावा बाज़ार से लाकर तुरंत दोस्तों हमें इसका सेवन नहीं करना चाहिए, बल्कि कुछ देर हमें इसे पानी में डालकर रख देना चाहिए और फिर कुछ समय बाद हमें इसका सेवन करना चाहिए। तरबूज खाने के बाद दोस्तों तुरंत पानी कभी भी नहीं पीना चाहिए, इससे बैक्टीरिया फैलने का रिस्क बढ़ जाता है और पेट में इन्फेक्शन भी हो सकता है। अंत में दोस्तों रात में तरबूज नहीं खाना चाहिए। इस समय तरबूज को पचा पाना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। इसके चलते दोस्तों आपकी आंतों में जलन पैदा हो सकती है। ऐसा इसलिए भी है कि दोस्तों रात में डाइजेशन प्रोसेस दिन की तुलना में थोड़ा धीमा हो जाता है। तो दोस्तों ये कुछ बातें हैं जो कि आपको विशेष ध्यान देनी चाहिए तरबूज के सेवन करने से पहले। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े हमारे चैनल के साथ ऐसी ही और भी वीडियोस देखने के लिए। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।